नमस्कार दोस्तों, Tera Mera चैनल में आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत है। आज छापर से हम और हमारे दोस्त लोग हिमाचल के लिए घूमने के लिए निकले और हिमाचल के अंदर प्रवेश किया और दुनिया का एक स्वर्ग कह दो उसको, स्वर्ग से भी कम नहीं है। ऐसी घाटियाँ, ऐसी वादियाँ, इतना शानदार नज़ारा कि हमने अपने जीवन में नहीं देखा। भागीरथ जी भी हमारे साथ है। भागीरथ जी, आप भी इस टूर के अंदर साथ में थे, आप अपना अनुभव हमारे इस वीडियो में बताना चाहेंगे।
सभी दर्शकों को राम राम। हम दूर दराज जाते हैं, राजस्थान में भी जाते हैं, दिल्ली जाते हैं, गुजरात जाते हैं, लेकिन साथियों जो दृश्य, जो वहाँ की वादियाँ और घाटियाँ और वहाँ के लोगों का प्यार जो हमें हिमाचल प्रदेश में मिला, शायद ही वो आपको कहीं दूसरी जगह देखने को मिलेगा।
और ये अभी स्क्रीन पे नाइट का दृश्य चल रहा है, हम गाड़ी चला रहे हैं और पूरे ऐसे लग रहे हैं सभी सितारे उतर के धरती पे आ गए। कुछ कहना चाहेंगे भागीरथ जी?
धरती पे आ गए। बस कहना यही चाहते हैं, जगह बहुत शानदार है, लेकिन साथियों ट्रेवलिंग करते हैं उस टाइम एक तरफ 100 फीट 200 फीट ऊपर पहाड़ और दूसरी तरफ हज़ार पंद्रह सौ फीट गहरी खाई। बस बाकी वो देखने को वही है, ये आपके सामने है, देख सकते हो आप हमारी स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हो। हम एक होटल की बालकनी में खड़े हैं और पीछे आप देख सकते हो कितनी गहरी खाई है, लेकिन हम इसे अपनी भाषा में खाई बोलते हैं, लेकिन साथियों ये खाई नहीं है, यहाँ भी हजारों नहीं लाखों जीवन है। इन खाइयों में ही लोग अपना जीवन यापन करते हैं। दो दो तीन तीन तल्ले के बंगले यहाँ लोग बनाते हैं और चैन से उनमें रहते हैं। लेकिन अब जिस जब अब अगली बार हम जाएंगे तो वहाँ का नज़ारा और भी कुछ अलग होगा। ये आप जो स्क्रीन पर देख रहे हैं ये एक होटल का नज़ारा है। ये होटल की जो बालकनी है ये एकदम खाई के ऊपर बनी हुई है। देखने को तो इसमें एक बार का डर लगता है, लेकिन डरने वाली कोई बात नहीं है। मैं कहता हूँ, जो कहते हैं ना कि स्वर्ग है, वो स्वर्ग वास्तव में हिमाचल प्रदेश में है।
और ये ये बड़े बड़े पहाड़ और इन पहाड़ों को बीच में से फोर लाइन फोर लाइन थी ना,
पहाड़ों को चीरते हुए फोर लाइन,
पहाड़ों को चीरते हुए फोर लाइन बनी हुई है और ये बड़े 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 बड़ी इमारतें यहाँ पे बनी हुई है। हाँ भागीरथ जी।
हाँ, ये एक चीज़ तो मैंने यहाँ नोट की इन्होंने इसमें, जैसे मान लो फोर लेन बनी हुई है, बीच में डिवाइडर भी है और दूरी के जो हमें इसमें दिए हुए भी हैं भी आपको इस हिसाब से चलना है। गाइड भी, गाइड जो है वो भी यहाँ पे बहुत अच्छा है। और कई कई जगह देखने को मिलता है पहाड़ सड़क पर आ जाते हैं, लेकिन यहाँ का जो प्रशासन है, प्रशासन की जो व्यवस्था है बहुत अच्छी है। तुरंत प्रशासन सक्रिय होता है और तुरंत काम करवाता है। और यहाँ आप देखने को जाओगे तो आपको लग्जरी लग्जरी होटल्स मिलेंगे, शोरूम मिलेंगे, खाने के स्टॉल मिलेंगे। फास्ट फ़ूड जो आपके मन में होगा वो फास्ट फ़ूड आपको यहाँ मिलेगा।
और सबसे बड़ी बात है कि इतना खूबसूरत शहर होते हुए भी यहाँ पे इतना महंगापन नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, महंगापन बिल्कुल भी नहीं है, एकदम सस्ते है।
हाँ, यहाँ के जो रूम मिलते हैं और मिलते हैं उससे ज़्यादा तो अपने गाँव में ले लेते हैं।
अरे सुजान, अपने यहाँ लोकल में आप देख लो, पंद्रह सौ दो हज़ार से कम आपको रूम नहीं मिलेगा।
लोकल में लग जाए नहीं मिलेगा।
और वहाँ के लोगों की आओ भगत का तरीका देखो, कितना मान सम्मान देते हैं वो। अगर उन हम यहाँ जैसे अपन राजस्थानी लोग हैं, अपन अगर वहाँ जाएँगे तो वास्तव में वो अतिथि देवो भव का जो असली इस्तेमाल वही कर रहे हैं।
और हमें एक बहुत ही अच्छे दोस्त मिले, उनके बारे में आप भागीरथ जी बताइए।
जी जी। मैं आपको बता दूं कि हमारे वहाँ एक हिमाचल प्रदेश के ही हैं, शिमला से रहने वाले हैं और उनके वो सेव का बाग है, कुशाल जी नाम है उनका, बहुत अच्छे मित्र हैं वो। वो हम उनसे मिले, बस ज़्यादा नहीं कह सकते, मैं तीस चालीस मिनट उनके साथ रहे होंगे, लेकिन वास्तव में आदमी बहुत अच्छे थे, दिल के बहुत अच्छे आदमी थे।
थोड़े समय हम उनके साथ रहे,
और
हमें ऐसा महसूस हुआ कि बरसों से बरसों से हमारी दोस्ती चली आ रही है, ऐसा अंदर फीलिंग आया।
मतलब लग ऐसे रहा था जैसे पिछले जन्म का कोई इनके साथ में हमारा हिसाब किताब बाकी है।
हिसाब किताब बाकी है, एकदम राइट बात है भागीरथ जी।
हाँ।
और ये बीच के अंदर एक क्लिप पंजाब की आ गई है। पंजाब के अंदर से हम निकले थे, कोई कार्य काम था हमारे, वहाँ की रोड का ये दृश्य है। और ये वापस हम हिमाचल में घुस गए हैं।
और वहाँ मैं बता दूं तो दोस्तों के साथ में जब हम ट्रेवलिंग करते हैं ना, तो वास्तव में एक अलग आनंद की अनुभूति होती है।
और आप गाड़ी भी चला रहे हैं भागीरथ जी, कैसा महसूस हो रहा है आपको?
देखो गाड़ी चला रहा हूँ, लेकिन मैं आपको बता दूं कि गाड़ी चलाने में आनंद की अनुभूति होती है, लेकिन जब उस खाई की तरफ देखते हैं ना, तो एक ऐसे मतलब मन में घबराहट सी एक ऐसी महसूस होती है। लेकिन जब आप और हम दोनों साथ में बैठ के गाड़ी चला रहे थे तो एक थोड़ा सा के मन में ऐसे था कि नहीं, डरने वाली बात नहीं, गुरु हमारे साथ है। बाकी एरिया बहुत अच्छा है, ये बात माननी पड़ेगी आपको।
और और ये टूर हमारे, हम सभी ने जो ये टूर किया है, ये हमारे हमारे परम मित्र, हमारे मतलब दिल के एकदम नज़दीक हैं, हमारे छापर के हैं पूसराज जी सोनी, उनके द्वारा ही हमें ये सौभाग्य प्राप्त हुआ इस हिमाचल के लिए। आप कुछ कहना चाहेंगे भागीरथ जी?
हाँ, हमारे जो परम मित्र मान लो, बड़े भाई मान लो, मार्गदर्शक हैं, हमारे नितेश ज्वेलर्स के प्रोपराइटर हैं आदरणीय श्री पुष्पराज जी सोनी, उन्हीं के ही सानिध्य में हम गए थे सब लोग घूमने के लिए और बहुत अच्छा रहा वहाँ। जय वीर तेजा जी की, जय श्री बालाजी की। साथियों, आज मैं आवड़ा हाट है अपने हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश में देखो बड़ा बड़ा पहाड़ है, बड़ा बड़ा पेड़ है। ये देखो मालार पेड़ देख रहे हो, ये सब सीताफल का पेड़ है और यहाँ की हाइट है एक एक पेड़ की साठ साठ फीट तक। बहुत बड़ा बड़ा पेड़ है, आगे फल भी लागेड़ा है। और खार देखे बहुत टेस्टी फल है और खाने में मतलब स्वादिष्ट है, मत पूछो बात।
और भागीरथ जी, हम दर्शकों को बताना चाहते हैं कि हमने ज़ीरो डिग्री से नीचे हमने वहाँ रुके और और काफ़ी इंजॉय किया और सुबह सुबह उठते ही हमने वहाँ योग भी किया, जिसका हम गुरु चेला पे लाइव भी हुए थे और ये भागीरथ जी ने रिकॉर्ड किया था, इसलिए इस वीडियो को भी हमने लगाया। भागीरथ जी, उस समय का दृश्य आप हमारे दर्शकों को बताएँगे?
देखो, बताने वैसे है कि वहाँ उस समय मतलब सुबह का भोर का समय था छः बजे का समय था और हम वहाँ के लोकल स्थानीय लोगों से पूछा कि भाई यहाँ सूर्योदय कितनी बजे होता है? तो उन्होंने सबने बोला कि भाई सूर्योदय यहाँ आठ बजे समथिंग होता है। तो आपके जो रूटीन का जो काम है, जो योग सिखाने का जो काम है, <clears throat> ज़रूरतमंद की ज़रूरत का जो काम है, उस काम में आप लगे। आप अपना काम अपने व्यूवर्स को वो दिखाना चाहते थे क्योंकि उनको आप टाइम नहीं दे सके थे, क्योंकि बारह, तेरह, चौदह घंटा से घंटे से आप हमारे साथ थे। तो उस समय जो हमने जो वीडियो बनाया तो उस वीडियो के माध्यम से हमने चारों तरफ़ से जो देखा एक माहौल कि वहाँ पर ऊपर चोटी पे भी मकान बना हुआ है और नीचे भी मकान बना हुआ है और वहाँ की जो भौगोलिक स्थिति है, वो भौगोलिक स्थिति देखने लायक है। और ठंड की अपन बात करते हैं तो ठंड मेरे हिसाब से राजस्थान से वहाँ कोई ज़्यादा नहीं थी। और वहाँ के अपन तो यहाँ लोग क्या करते हैं कि स्थानीय लोग हैं, वो अलाव तापते हैं, लकड़ियाँ जलाते हैं, लेकिन वहाँ के लोगों का वो सिस्टम नहीं देखा।
लेकिन भागीरथ जी, इस वीडियो में आप दिखा रहे हैं कि ये ये देखिए, ये गाड़ी के कांच के ऊपर बर्फ़ जम गई थी।
हाँ हाँ ये बात मानते हैं, बर्फ़ जम गई थी और बर्फ़ गाड़ी के कांच पे भी जमी थी, ऊपर भी बर्फ़ की मतलब पपड़ियाँ हाँ परत आ गई थी।
परत आ गई थी, परत आ गई थी। हम्म।
फिर भी वहाँ ठंड नहीं लग रही थी, इसका क्या कारण है, ये समझ में नहीं आया।
मैं नहीं, और बल्कि मैं योग कर रहा था, <clears throat> योग कर रहा था उस टाइम मतलब पूरा शरीर के अंदर सर्दी काफ़ी थी, लेकिन हमारे यहाँ जो छापर में, जो चूरू ज़िले में जो सर्दी पड़ती है, वैसी सर्दी वहाँ नहीं थी।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ हार्ड कम कंपाने वाली सर्दी नहीं थी।
कब हाँ यहाँ जैसे धूजते हैं वो धूजने वाली सर्दी वहाँ पे नहीं थी।
हाँ। बिल्कुल नहीं थी, बिल्कुल नहीं थी। वहाँ अपन तो यहाँ मैं वहाँ देखा था कि अपन यहाँ अपन जो गाय रखते हैं या किसी के घर में कुत्ता और बिल्ली रखते हैं तो वो ठंड के समय उनकी हालत ख़राब हो जाती है।
हम्म। खराब हो जाती है।
लेकिन वहाँ तो सारा सिस्टम एकदम ऐसे ओपन था, किसी के लिए कोई स्पेशल कोई व्यवस्था भी नहीं है। अपन कितनी व्यवस्था करते हैं यहाँ, लेकिन वो ऐसे कुछ नहीं था वहाँ।
लेकिन मित्रों, जन्नत से कम नहीं था। हम हम थोड़े समय के लिए वहाँ गए थे, लेकिन थोड़े समय में हमें ऐसे स्वर्ग का जैसा हमें अनुभव हुआ। यहाँ राजस्थान के अंदर रेतीले धोलों के दौरों के अंदर खेले कूदे बड़े हुए और इस तरह का नज़ारा जीवन में पहली बार देखा हमने। क्यों भागीरथ जी, आप भी पहले कभी गए हुए थे क्या?
<laughs> पहले जाने की बात कर रहे हो आप, हम तो कभी छापर सुजानगढ़ जयपुर से आगे कभी गए ही नहीं थे।
गए नहीं थे।
राजस्थान से बाहर जाने का तो मतलब कोई था ही नहीं। रामदेव ज़रूर गए थे, एक दो सौ ढाई सौ किलोमीटर का सफ़र किया था, बाबा के दर्शन करने, लेकिन यहाँ का जो सिस्टम देखा एक, यहाँ के लोगों की जो मन की भावना देखी, इनके मीठापन देखा, वास्तव में वो एक प्रशंसनीय है, सराहनीय है और उसकी जितनी प्रशंसा की जाए वो कम है।
मीठापन और इस टूर के हम थोड़ी थोड़ी जैसे समय मिला हमने क्लिपें ली, वो क्लिपें भी हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं गाड़ी के अंदर बाहर। हमारे जितने भी मित्र थे हमारे साथ थे। और ये भागीरथ जी देखिए मेन हाईवे के ऊपर इंजॉय करते हुए। भागीरथ जी कुछ कहना चाहेंगे इस दृश्य के बारे में?
नहीं, कहने के क्या है, यहाँ पर एक रेस्टोरेंट में वो एक चाय की स्टॉल थी, उस पर चाय पीने के लिए मेरे सारे साथी रुके थे, क्योंकि मैं तो चाय पीता नहीं हूँ। तो उस समय का ये दृश्य आप देख रहे हैं, पीछे ग्लोबल इंस्टीट्यूट है, ये हरियाणा का
उसके सामने चाय का दुकान था।
हाँ स्टॉल थी चाय की एक।
और एक मित्र हमारे साथ और जुड़े थे जिसका वीडियो हम यहाँ लगा रहे हैं। ये ये जहाँ हम रात को ठहरे थे वो कौन सा जगह था? सोनल। सोनल के अंदर हमारे एक भाई साहब से मुलाकात हुई थी, दिल्ली वासी थे और उन्होंने बहुत ही शानदार तरीके से हमारी आवभगत की।
सोनल में।
उनका वीडियो भी हम इसके अंदर लगा। और मित्रों रात्रि में जहां हम रुके थे वहां पे हमने कॉफ़ी चाय वगैरह पी और बहुत शानदार ये शॉप थी। इसके बाहर एक ट्रक बनाया हुआ था जिसपे बहुत ही शानदार तरीके से इन्होंने रेस्टोरेंट उसमें बना रखा था। यहाँ पे फास्ट फूड का यहाँ पे सिस्टम है और इतने अच्छे इंसान हैं। भागीरथ जी आप बताएंगे, कॉफ़ी का आनंद ले रहे हैं आप।
देखो, कॉफ़ी का आनंद लिया था, चाय भी बहुत इन्होंने टेस्टी बनाई थी। ये हमारे दिल्ली के चौधरी साहब थे, इनसे मिले और इनसे मिलने के बाद ऐसा लगा कि वास्तव में इन्होंने इन पहाड़ियों के बीच में आके जो अपना व्यवसाय किया है, जो एक होटल व्यवसाय मान लें हम उसको, क्योंकि फास्ट फ़ूड का काम है, खाने का भी इसमें काम है।
हम्म।
जो इनको मैनेजमेंट था, एक एक गाड़ी के ऊपर, ट्रक के ऊपर जो इन्होंने बनवाया है, वास्तव में वो एक देखने के लिए एंटी पीस मान सकते हो आप उसको, क्योंकि उसके अंदर तो सामान तैयार होता है, ऊपर बैठ के उस पर खाया जाता है।
एंटीपेस एंटीपेस हाँ, छोटी छोटी गाड़ियों पे तो जैसे फलूदे वाले हैं, आइसक्रीम वाले हमने देखे थे, लेकिन इतने बड़े ट्रक के अंदर पूरा रेस्टोरेंट, जहाँ नीचे रेस्टोरेंट और ऊपर बैठने का स्थान पहली बार देखा।
देखें स्थान पहली बार देखा था। और इनकी जो सिकोरों में जो चाय देने का स्वभाव था, क्योंकि अपन राजस्थान की तो ये एक है, राजस्थान में तो हम सिकोरों में चाय देते ही हैं, बनते हैं, लेकिन उन पहाड़ों पे सिकोरों में चाय दी और हमारा मान सम्मान किया, इसके लिए हम इस डेली वैली के प्रोपराइटर हमारे चौधरी साहब का हम हृदय से आभार प्रकट करते हैं।
हाँ। हाँ, और यहाँ बनते भी हैं, पहाड़ों पे। और ये हमारे गुरु चेला के ये दर्शक भी हैं, इन्होंने हमारा जो स्वागत किया, अभिनंदन किया, हम जीवन भर इनको अपने दिल में बसा के हुए रखते हैं।
जब हमने हमारे गुरु चेला यूट्यूब चैनल के बारे में इनको बताया तो इन्होंने बोला कि इस पर तो हम वीडियो रोज़ देखते हैं, लेकिन ये देखिए भगवान का करिश्मा कह सकते हैं हम इसको कि हमें उन्हीं से मिलाया है।
उन्हीं से मिलाया जो हमारे दर्शक है।
दर्शक हैं।
हमने गाड़ी यहीं आके स्टॉप की अपने आप।
हाँ हम इनके पास तीन चार घंटे का नाइट स्टे भी किया था।
इसलिए मित्रों हमें ज़्यादा तो समय नहीं लगा लेकिन हम हमारे टूर की थोड़ी सी हमने पिक्चर थोड़ी खींची है उसको भी हम आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर रहे हैं।
ये देखिए, ये बिल्ली है वहाँ की और उस बर्फ़ की जो परत थी गाड़ी के ऊपर, उस पर बैठी थी। मतलब वहाँ का क्लाइमेट ऐसा है कि आपको वहाँ ठंड महसूस नहीं होगी।
नहीं होगी।
जैसे कहते हैं गंगा नदी में नहाने के बाद में ठंड नहीं लगती आदमी को, वैसा वहाँ कुछ एक देखने को मिला।
और ऐसे ही हम वीडियो आपको इस चैनल पे दिखाते रहेंगे। वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा लाइक कमेंट तो आप करोगे ही और जिन मित्रों ने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब ज़रूर करें।
तब तक के लिए जय हिंद।